Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। आज धृतराष्ट्र कुछ परेशान लग रहे हैं, क्योंकि संजय धृतराष्ट्र को युद्ध का सारा वृतांत सुना रहे हैं। युद्ध में शंखों और नगाड़ों की ध्वनि इतनी भयंकर और ऊंची है कि उसकी आवाज़ धृतराष्ट्र के दिल में भयंकर भय पैदा कर रही है। अभी तो केवल युद्ध शुरू होने का बिगुल ही बजा है, तब धृतराष्ट्र इतना घबरा रहे हैं। चलिए अब फिर से चलते हैं। अरे वहीं उसी मैदान में जहां कौरवों की सेना के दिल बैठे जा रहे हैं। आज हम उन्नीसवां श्लोका करेंगे। उन्नीसवां श्लोका, सघोषोधार्तराष्ट्राणां हृदयानि व्यदारयत नभश्च पृथिवीं चैव तुमुलोभ्यनुनादयन्। अर्थात इन विभिन्न शंखों की ध्वनि कोलाहलपूर्ण बन गई, जो आकाश और पृथ्वी को शब्दायमान करती हुई धृतराष्ट्र के पुत्रों के हृदयों को विदीर्ण करने लगी। अब अनुवाद के अनुसार जब कौरवों ने अपने अपने शंख बजाए थे तब पांडवों पर कोई असर नहीं हुआ था, लेकिन जब पांडवों ने अपने अपने शंख बजाए और युद्ध का आरंभ किया तब कौरवों के मन में पहले ही भय पैदा हो गया, क्योंकि उनको पहले से ही पता था कि वो गलत हैं और अधर्म का साथ दे रहे हैं। उनके मन में पाप था, इसीलिए वे अंदर ही अंदर डर रहे थे। और पांडवों के शंखों की ध्वनि इतनी भयंकर और ऊंची थी कि आकाश और पृथ्वी के अलावा वे कौरवों के दिलों को भी चीर कर रही थी। दुर्योधन को कृष्ण पर विश्वास नहीं था, वे केवल उन्हें एक ग्वाला ही समझता था। उन्हें केवल अपनी शक्ति और सामर्थ्य पर भरोसा था। लेकिन पांडव, पांडवों के मन में कृष्ण के प्रति दृढ़ दृढ़ विश्वास था। वे धर्मपूर्वक अपना सारा कर्तव्य पूरा करते थे। उनके मन मजबूत थे, तभी आज वो धर्म और सत्य की राह पर चलकर निडर होकर युद्ध करने के लिए तैयार थे। आज का सुविचार, मन ही हमारा सबसे बड़ा मित्र है और मन ही हमारा सबसे बड़ा शत्रु। अगर मन को हम नियंत्रण पा लेंगे तो वो हमारा सबसे बड़ा मित्र बनकर कार्य करेगा, और अगर मन हमें नियंत्रित करेगा तो हमें ये समझना चाहिए कि दुश्मन कहीं बाहर नहीं बल्कि हमारे अंदर ही बैठा है। इसलिए मन को हमेशा कृष्ण में लगाना चाहिए और उसकी लगाम कृष्ण को दे देनी चाहिए, ताकि वह इस मन रूपी घोड़े की लगाम कस लें और हमें सत्य और धर्म के मार्ग पर चलाएं। इसी तरह आज का भगवद गीता यथारूप का उन्नीसवां श्लोका पूरा हुआ। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और खुश रहिए। हरे कृष्णा, जय श्रील प्रभुपाद।